हेलो चैंपियंस, कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग स्वस्थ और मस्त हैं। दोस्तों, मैं पीके मिश्रा आपका, हाँ हाँ आपका ही LETS SCORE100 में welcome करता हूं। दोस्तों, आज की इस अमेजिंग वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं intensive subsistence farming and commercial farming के बारे में। दोस्तों, लास्ट वीडियो में हम लोगों ने देखा कि जो फार्मिंग होती है मेनली दो तरह की होती है। एक होती है सबसिस्टेंस फार्मिंग, जिसको फार्मर वंस ओन कंजम्पशन यानी खुद अपनी और अपनी फैमिली के पेट को भरने के लिए ग्रो करती है। बट कमर्शियल फार्मिंग में क्या होता है, कमर्शियल फार्मिंग जैसा कि नाम से ही पता चलता है, commercial farming is purely for to earn money और फॉर मार्केट, राइट। एंड पिछली वाले वीडियो में हम लोगों ने यह देखा था कि जो हमारा फर्स्ट सबसिस्टेंस में दो तरह की फार्मिंग हो गई, हमने देखा कि एक दूसरी वाली इंटेंसिव है और पहली वाली क्या है, प्रिमिटिव सबसिस्टेंस फार्मिंग। और हम लोग जानते हैं कि प्रिमिटिव सबसिस्टेंस फार्मिंग इंडिया के अलग-अलग स्टेट्स में, स्पेशली नॉर्थ ईस्ट में आज भी प्रैक्टिस करी जाती है। और प्रिमिटिव सबसिस्टेंस फार्मिंग को हम स्लैश एंड बर्न एग्रीकल्चर के नाम से भी जानते हैं। इसका एक नाम और है, इसको हम शिफ्टिंग कल्टीवेशन भी बोलते हैं, क्योंकि जब लैंड या सॉइल की फर्टिलिटी कम हो जाती है दो तीन चार साल बाद, तो फार्मर्स क्या करते हैं, प्रिमिटिव सबसिस्टेंस फार्मिंग में वो दूसरे प्लॉट ऑफ लैंड में शिफ्ट कर जाते हैं, राइट। इसलिए इसको शिफ्टिंग कल्टीवेशन भी बोलते हैं। और शिफ्टिंग कल्टीवेशन का यानी स्लैश एंड बर्न कल्टीवेशन को इंडिया के अलग-अलग स्टेट्स में अलग-अलग नाम से जानते हैं एंड इसे वर्ल्ड की अलग-अलग कंट्रीज में अलग-अलग नाम से जानते हैं। इसको लर्न करने की ट्रिक पिछली वीडियो में दी गई है, जो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होगी, आप उसे जरूर देखें। अगर आपने वीडियो को ध्यान से सुना तो डेफिनेटली आपको एट the same time वो सारे नेम्स लर्न हो जाएंगे। फॉर एग्जाम्पल, हम लोगों ने देखा कि नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स में specially Assam, Meghalaya, Manipur and Assam, Meghalaya, Mizoram and Nagaland, एक थोड़ा सा आप लोगों को दिखाता हूं। आसाम, मेघालय, आसाम, मेघालय, मिजोरम and Nagaland. इन सब स्टेट्स में शिफ्टिंग कल्टीवेशन यानी स्लैश एंड बर्न कल्टीवेशन को जूमिंग के नाम से जानते हैं, J H U M M I N G. अब स्टेट्स को नाम को लर्न करने की ट्रिक क्या है, बड़ी सिंपल। देखिए, एज, मेघा एंड मीना, इन स्टेट्स में शिफ्टिंग कल्टीवेशन, कल्टीवेशन को jhumming, J H U M M I N G, jhumming के नाम से जानते हैं। Where A S, as is for Assam, Megha is for Meghalaya, M I is for Mizoram and N A is for Nagaland. इसी तरह की ढेर सारी और अच्छे अच्छे ट्रिक्स हैं, आप उस वीडियो को, प्रीवियस वीडियो को जरूर देखिए। चलिए हम आज का टॉपिक शुरू करते हैं। So today's topic is about intensive subsistence farming. दोस्तों जैसा कि हम लोग जानते हैं, सबसिस्टेंस का मतलब ही होता है for one's own consumption, right. But ये जो सबसिस्टेंस फार्मिंग है ये वाली, इसमें एक टर्म आया है intensive. Why the term intensive has been used, हम इसे देखते हैं, आइए। और उससे पहले इस टॉपिक पे क्या क्वेश्चन बन सकता है, इस पे क्वेश्चन बन सकता है आपका थ्री मार्कर क्वेश्चन बन सकता है इस पे कि what are the main features of intensive subsistence farming. आइए देखते हैं कि हम इसे इंटेंसिव को बोलते हैं और साथ ही साथ फीचर्स भी इसके देखते हैं। तो हमारा पहला पॉइंट बोलता है this type of farming is practised in areas of high population pressure. यानी इंडिया के ये this form of agriculture यानी intensive, intensive subsistence farming India के उन स्टेट्स में यूज किया जाता है जहां पे बहुत ज्यादा पॉपुलेशन है, राइट। ये स्टेट्स हमारे क्या हो सकते हैं, बेसिकली आप हम लोग जानते हैं कि जो प्लेन एरियाज होते हैं वहां पे पॉपुलेशन बहुत ज्यादा होते हैं, माउंटेन प्लेन एरियाज में डेंस पॉपुलेशन होती है और माउंटेनियस एरियाज में स्पार्स पॉपुलेशन होती है। जैसे नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स में उतनी पॉपुलेशन नहीं होती, आप लोग जानते हैं इस चीज को। चलिए देखते हैं। तो इंटेंसिव सबसिस्टेंस फार्मिंग कहां प्रैक्टिस करी जाती है, जहां पे पॉपुलेशन प्रेशर लैंड पे बहुत ज्यादा होता है, लाइक हरियाणा हो गया, पंजाब हो गया, वेस्टर्न उत्तर प्रदेश हो गया एंड वेस्ट बंगाल हो गया, राइट। दूसरा, इसमें लेबर इंटेंसिव फार्मिंग होती है, यानी इसमें बहुत ज्यादा मैनुअल लेबर की जरूरत पड़ती है या बहुत ज्यादा मैनुअल लेबर लोग डालते हैं। क्यों? क्योंकि स्मॉल प्लॉट ऑफ लैंड से इनको पूरी फैमिली का खर्च निकालना होता है, राइट। इसलिए बहुत ज्यादा मैनुअल लेबर की जरूरत पड़ती है।
तीसरा है इसमें high doses of biochemical and irrigation, क्योंकि एक स्मॉल प्लॉट ऑफ लैंड से बहुत ज्यादा हायर प्रोडक्शन इनको चाहिए तो क्या करना पड़ता है, higher doses of biochemical. Biochemical में अपना मेनोर एंड कंपोस्ट आता है और भी कुछ केमिकल्स आते हैं। एंड इरिगेशन, यानी खूब इरिगेट करा जाता है क्रॉप्स को, जिससे हायर प्रोडक्शन ऑब्टेन किया जा सके, राइट। सो इन सब रीजंस की वजह से, अभी और भी कुछ रीजंस हैं, इन सब रीजन की वजह से because small plot of land पे हाई पॉपुलेशन डिपेंडेंट होती है और इसको करने के लिए बहुत ज़्यादा, चूंकि प्लॉट ऑफ लैंड छोटा है तो ढेर सारा, ढेर सारे मतलब ज़्यादा से ज़्यादा लोग मिल करके खूब मेहनत करते हैं ताकि आ, पूरी फैमिली का खर्च साल भर को खाने का जो क्रॉप, क्रॉप है उसे ग्रो कर सकें। And high doses of biochemical inputs and irrigation use किया जाता है ताकि हायर प्रोडक्शन मिल सके। अब हम इंटेंसिव वाले का कुछ जवाब तो हमें यहां मिल गया कि इसको हम इंटेंसिव सबसिस्टेंस फार्मिंग क्यों बोलते हैं, और भी आगे आगे की जो पॉइंट्स उसमें पता चलेगा इसको हम इंटेंसिव एक्चुअली बोलते क्यों हैं। तो सबसे पहले कॉन्सेप्ट आता है राइट ऑफ इनहेरिटेंस का, यानी जो प्लॉट ऑफ लैंड है वो छोटा क्यों हो जाता है। राइट ऑफ इनहेरिटेंस का मतलब होता है कमिंग जनरेशन के बीच में जो प्लॉट ऑफ लैंड अवेलेबल है अ पर्टिकुलर पर्सन के पास, उसका डिवीजन। फॉर एग्जाम्पल, इसको समझने के पहले हम देखते हैं कि राइट ऑफ इनहेरिटेंस होता क्या है, देख लेते हैं। वन मार्कर में आ सकता है, आप लोग देख लीजिए, असर्शन एंड रीजनिंग में भी आ सकता है। The right of inheritance means the division of land among successive generations और फ्यूचर जनरेशंस। अब आइए समझते हैं राइट ऑफ इनहेरिटेंस के क्या कॉन्सिक्वेंसेस होते हैं। देखिए यहां पे हमने देख लिया कि ये राबिया आंटी के एग्जाम्पल से हम लोग इसे समझेंगे। राबिया, राबिया आंटी हैं। राबिया आंटी के पास, राबिया आंटी के पास 14 हेक्टेयर्स ऑफ लैंड है। यहां पे मैंने लिख दिया 14। आप लोग ध्यान से देखिए, बहुत ही अच्छे से समझ में आएगा। उनके पास 14, राबिया आंटी के पास 14 हेक्टेयर्स ऑफ लैंड है। अब राबिया आंटी के पास दो बेटे हैं। राबिया आंटी के पास दो बेटे हैं, एक है आरिफ, एक है Zaid, Z A I D, right.
राबिया आंटी के पास टोटल अवेलेबल लैंड कितनी है? 12 हेक्टेयर, सॉरी 14 हेक्टेयर। अब क्या हुआ, आरिफ भाई बड़े हो गए हैं, जैद भाई भी बड़े हो गए हैं, शादी की उम्र हो गई है, शादी होनी है। तो आरिफ भाई ने बोला कि मैं इस बहुत ज़्यादा लोकेलिटी बहुत डेंस हो गई है, मैं ना बाहर के खेत, जो टाउन के बाहर खेत है, फील्ड है, उसमें जाके मैं अपना घर बनाऊंगा। तो आरिफ भाई ने डिमांड करी, तो जैद भाई ने भी डिमांड करी, तो आंटी ने बोला कि ठीक है जाओ तुम लोग बाहर घर बना लो। तो आंटी ने 2 हेक्टेयर्स ऑफ लैंड इन लोगों को दे दी, राइट, 2 उन्होंने दे दी। तो अब कितनी बची टोटल? Twelve, 12 hectare. 1 hectare, 1 hectare हो गया आरिफ भाई का और 1 हेक्टेयर हो गया जैद भाई का, राइट। अब टोटल लैंड कितनी बची? 12 हेक्टेयर। अब आरिफ भाई के 2 बच्चे हुए, राइट, आरिफ भाई के 2 बच्चे हुए। अब क्या है, जो टोटल 12 हेक्टेयर लैंड थी वो बढ़ जाएगी। जो 12 हेक्टेयर लैंड थी, 6 आ गया आरिफ भाई के पास और 6 आ गया जैद भाई के पास, राइट। बेसिकली मैं आप लोगों को यह समझा रहा हूं कि जो प्लॉट ऑफ लैंड है वो राइट ऑफ इनहेरिटेंस की वजह से कैसे श्रिंक हो रहा है, कैसे छोटा हो रहा है, राइट। अब देखिए, तो आरिफ भाई के 2 बच्चे हुए तो इसका डिवीजन हो गया 3 हेक्टेयर और 3 हेक्टेयर। आरिफ भाई थोड़े समझदार थे, लेकिन जैद भाई फैमिली प्लानिंग की वैल्यू को, फैमिली प्लानिंग की इंपॉर्टेंस को जैद भाई जरा देर से समझे, इसलिए उनके 3 बच्चे हो गए, राइट। अब इनके 3 बच्चे हो गए, तो आरिफ भाई के जो बच्चे थे उनको थ्री थ्री हेक्टेयर ईच लैंड मिली, लेकिन जैद भाई के 3 बच्चे होने की वजह से इन तीनों को टू टू हेक्टेयर्स ऑफ लैंड मिलेंगी। अब क्या हो रहा है, आप लोग देख सकते हैं कि जो प्लॉट की साइज है, जो एग्रीकल्चरल लैंड की साइज है, वो that is getting smaller and smaller day by day because it is getting divided amongst future generations. I hope आप लोगों को राइट ऑफ इनहेरिटेंस का कॉन्सेप्ट समझ में आया। अगर आपको समझ में आया है तो friends please subscribe the channel. चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट हम लोग समझने वाले हैं, हमने राइट ऑफ इनहेरिटेंस, इनहेरिटेंस तक पढ़ लिया है। नेक्स्ट हम लोग पढ़ने वाले हैं कि जो राइट ऑफ इनहेरिटेंस है इसकी वजह से क्या, इसके क्या कॉन्सिक्वेंसेस हैं, बेसिकली ये इससे हमारा नुकसान कैसे हो रहा है, आइए समझते हैं। देखिए लैंड होल्डिंग साइज, जैसा कि अभी हम लोगों ने पिछले डायग्राम से समझा, land holding size becomes smaller and uneconomical.
यानी उस लैंड पे खेती करने में कोई प्रॉफिट नहीं हो रहा, केवल लोगों का पेट भर रहा है, बस फैमिली के खाने भर की उपज हो रही है, क्रॉप हो रही है। The farmer continues to take maximum output from the limited land. अब देखिए इसको इंटेंसिव क्यों बोलते हैं। आपने देखा भी जो हम लोगों ने राबिया आंटी का एग्जाम्पल से समझा, राइट, उससे उसमें आप लोगों ने क्या देखा कि land size is getting smaller and smaller और फैमिली बढ़ रही है, तो क्या होगा, प्लॉट ऑफ लैंड तो उतना ही है, फैमिली बढ़ गई, तो जो लिमिटेड अमाउंट ऑफ लैंड है उसी में ही ज्यादा से ज्यादा कोशिश की जा रही है कि पूरी फैमिली के खाने भर का क्रॉप या ग्रेन ग्रो हो जाए, इसलिए इसको इंटेंसिव बोलते हैं। The farmers continue to take maximum output from the limited land, right. अब हम नेक्स्ट देखते हैं, चलिए यही देख लेते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा, there is enormous pressure on agricultural land. Wait a minute, इसको हम लोग इसको हम लोग यहां कर देते हैं। देखिए, there is there is enormous pressure on agricultural land. Why? Again intensive कहने का एक रीजन मिल गया, क्योंकि लोगों के पास खेती के अलावा ने एग्रीकल्चरल एक्टिविटी करने के अलावा कोई अल्टरनेटिव सोर्स ऑफ इनकम है ही नहीं, नहीं है, राइट। इस कारण से भी इसे इंटेंसिव सबसिस्टेंस फार्मिंग कह, कही जा रही है या कही जाती है, right. As people do not have alternative sources of livelihood और अर्निंग। चलिए now will move to the next slide. और एक नेक्स्ट स्लाइड में मूव करने से पहले एक चीज आप लोगों से मैं शेयर करना चाह रहा था कि इस यहां पे हम लोगों ने जो यहां पे हम लोगों ने जो राबिया यहां पे हम लोगों ने राबिया आंटी का एग्जाम्पल लिया, राबिया आंटी का एग्जाम राबिया आंटी का एग्जाम्पल लिया और हम लोगों ने आरिफ भाई आरिफ भाई की हेल्प ली और हम लोगों ने यहाँ पे जैद जैद भाई की भी हेल्प ली। इसका एक पर्पस है क्योंकि हमारा जो अगला टॉपिक है that is called cropping pattern. Cropping pattern में ये सारे के सारे फैमिली मेंबर्स हमारे लिए बहुत ही हेल्पफुल हैं। आइए देखते हैं कैसे। देखिए, राबिया आंटी के नाम से अगर आप नाम में से अगर आप ए हटा दीजिए तो हमारा आ गया राबी, और आरिफ भाई के नाम से पहले अगर हम के एच लगा दें तो ये हो जाता है खारिफ, और जैद भाई पहले से पूरी तरीके से हमारी हेल्प कर रहे हैं। I hope आप लोगों को समझ में आ रहा है। Now we'll will move to the next slide and next slide is about commercial farming. हम लोगों ने इसे पिछली स्लाइड में हम लोगों ने क्या पढ़ा? पिछली स्लाइड में हम लोगों ने इंटेंसिव सबसिस्टेंस फार्मिंग को पढ़ा। और आप लोग जानते हैं फार्मिंग मेनली दो तरह की होती है, सबसिस्टेंस एंड कमर्शियल। सबसिस्टेंस के दो टाइप्स हो गए, इंटेंसिव सबसिस्टेंस एंड पहला वाला हो गया प्रिमिटिव सबसिस्टेंस, राइट। चलिए अब हम कमर्शियल फार्मिंग के बारे में पढ़ेंगे। एंड दोस्तों जैसा कि आप लोग जानते हैं, जैसा कि टर्म कमर्शियल, कमर्शियल का मतलब ही जैसे कमर्शियल व्हीकल होती है, कमर्शियल प्रॉपर्टी होती है, कमर्शियल का मतलब ही means earning profit, making money, right. आइए देखते हैं। अब इस पे भी एक क्वेश्चन बन सकता है, what are the main features of commercial farming, explain with example. Commercial farming का एग्जाम्पल क्या हो गया? टी हो गया, कॉटन हो गया, शुगर केन हो गया, कैश्यू नट प्लांटेशंस होते हैं। चलिए इसके बारे में डिटेल से पढ़ेंगे। अभी समझते हैं कि कमर्शियल फार्मिंग क्या होती है, इसके मेन कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होते हैं। What are the main characteristics of commercial farming, समझते हैं। कमर्शियल फार्मिंग का सबसे पहला कैरेक्टरिस्टिक्स है use of higher doses of modern inputs. अभी जो हम लोगों ने प्रिमिटिव सबसिस्टेंस पढ़ा या इंटेंसिव सबसिस्टेंस पढ़ा, उसमें मॉडर्न इनपुट्स की बात नहीं की गई है। प्लोइंग के लिए ज्यादा से ज्यादा लोग लग जाएंगे हल और बैल लेकर के, लेकिन उसमें ट्रैक्टर का इस्तेमाल बिकॉज अफोर्डेबिलिटी बहुत कम होती है, राइट। आइए देखते हैं the use of higher doses of modern inputs. Modern inputs like, देखते हैं हम लोग इस वर्ड को आप लोग याद रखना, the use of higher doses of modern inputs. Higher doses क्यों? क्योंकि प्रॉफिट को मैक्सिमाइज करना है, राइट। चलिए, तो हायर डोज में हायर डोजेस पहला क्या, अब हायर डोज, अगर हायर डोज चाहिए क्रॉप, मतलब basically higher dose of modern inputs use करा जाता है, क्यों? क्योंकि इनकम बेसिकली प्रॉफिट मेकिंग करनी है। अब कल्टीवेशन के लिए सबसे जरूरी पहले क्या होती है? सबसे जरूरी पहले होती है कि लैंड हो, और लैंड कैसी होनी चाहिए? फर्टी fertility, that that soil should be full of fertility, fertile soil या लैंड होनी चाहिए, राइट। तो देखिए सॉइल को और और फर्टाइल बनाने के लिए इसमें क्या यूज करते हैं? केमिकल फर्टिलाइजर्स। और केमिकल फर्टिलाइजर्स का एक बेस्ट एग्जांपल है दोस्तों, आप लोगों ने देखा होगा यूरिया। ये सॉइल में नाइट्रोजन को बढ़ा देती है और नाइट्रोजन प्लांट्स के लिए बहुत जरूरी कंपोनेंट होता है प्लांट की ग्रोथ के लिए। देखो यूरिया अगर जिन लोगों ने नहीं देखा आप देख सकते हैं, यूरिया के छोटे छोटे ग्रेन्यूल्स होते हैं और ये प्लांट सॉइल को, सॉइल की फर्टिलिटी को बढ़ाते हैं, राइट। अब ठीक है, सॉइल हो गई, सॉइल की ताकत को हमने यूरिया मिला के बढ़ा दिया। अब दूसरी चीज क्या चाहिए? दूसरी चीज चाहिए वो जो ट्रेडिशनल सीड है उससे तो बहुत ज्यादा क्रॉप नहीं ग्रो होगी ना, यील्ड बहुत ज्यादा, आउटपुट बहुत ज्यादा तो आएगा ना। ट्रेडिशनल सीड नहीं चाहिए, एच वाई वी सीड्स चाहिए, हाई।
क्या इसका फुल फॉर्म होता है? High yielding variety, H Y V, high yield, जो ज्यादा आउटपुट दे। अब हाई यील्ड का एक एग्जांपल हम लोग यहां देख सकते हैं, H Y V seeds, high yield का देखिए, जैसे यहां पे ये राइस की क्रॉप है, हम लोग देख सकते हैं। जो ट्रेडिशनल राइस होती है उसकी जो ये ये इतना ज़्यादा मतलब उसमें प्रोडक्शन नहीं होता है राइस का, उसमें बेसिकली इसको हम समझते हैं कि आप लोग देख सकते हैं कितनी मोटी मोटी मतलब ये लटक गई है, ये इतना ज़्यादा राइस यहाँ पे लगा हुआ कि ये राइस की बेसिकली पैडी, उसकी वजह से वो जो राइस का प्लांट है वो एक तरफ बेंड हो गया है। तो ये एच वाई वी सीड्स का ही कमाल है। बेसिकली देखिए मैं आपको समझाता हूँ एक एग्जांपल से। ये जो पैनिकल्स, इसे हम पैनिकल्स बोलते हैं, ये जो ये जिसमें ये पैनिकल्स हैं, होता क्या है, जो ट्रेडिशनल सीड होता है उसमें पैनिकल्स इतने बड़े नहीं होते। देखिए पैनिकल्स ये होता है, जैसे सपोज ये राइस का प्लांट हो गया, राइस के प्लांट से ये देखो ये ये ढेर सा, ये पैनिकल होता है जिसमें पैडी लगता है, ये पैनिकल हो गया। पैनिकल उसके बाद जो राइस की छोटे छोटे ये पैडी होता है ना, इसे स्पाइकलेट्स बोलते हैं। इनको अगर हम तोड़ें तो इसमें से राइस निकलता है। तो जो एच वाई वी सीड्स होते हैं उसमें उसका जो पैनिकल होता है वो काफी बड़ा होता है और एक ही प्लांट से ढेर सारे पैनिकल्स निकलते हैं। यानी ये एक राइस प्लांट है, एक पैनिकल, दो पैनिकल, तीन पैनिकल, चार पैनिकल तक निकलते हैं, जिससे amount of paddy grown single plant से बहुत ज्यादा होता है, राइट। अब हम आगे देखते हैं, नेक्स्ट है हमारा, ये समझ में आ गया, इंसेक्टिसाइड्स एंड पेस्टिसाइड्स। अब देखिए हमने सॉइल की फर्टिलिटी को बढ़ा दिया केमिकल फर्टिलाइजर से, और हमने high yielding variety of seeds भी इस्तेमाल कर ली। अब प्लांट तैयार हो रहा है, बीच में क्या हो सकता है, ग्रास हॉपर की प्रॉब्लम हो सकती है, इंसेक्टिसाइड एंड पेस्टिसाइड लग सकते हैं, क्रॉप खराब हो जाएगी, राइट। तो अब देखिए हमारे सिंघम, क्या चाहिए हमें, इंसेक्टिसाइड और पेस्टिसाइड चाहिए ताकि क्रॉप को हम हेल्दी रख सकें और ग्रास हॉपर या इंसेक्टिसाइड पेस्टिसाइड से बचा सकें। तो ये सिंघम हाजिर हैं इंसेक्टिसाइड और पेस्टिसाइड्स को लेकर के। जिस तरीके से सिंघम मूवी में इन्होंने जयकांत शिकरे यानी सोसाइटी के अपराधी और गुंडा टाइप के लोगों को हटा देते हैं या मारपीट के जेल में बंद कर देते हैं उनको, राइट, उसी तरीके से ये जो फर्टिलाइजर जो इंसेक्टिसाइड और पेस्टिसाइड की कंपनी है, इसीलिए शायद इसीलिए उन्होंने मिस्टर सिंघम को हायर किया, हमारे अजय देवगन जी को हायर किया और रिक्वेस्ट किया कि एंडोर्स करें। जिस तरीके से वो विलेन का सफाया करते हैं उसी तरीके से क्रॉप्स से।
इंसेक्टिसाइड और पेस्टिसाइड, इंसेक्टिसाइड और पेस्टिसाइड से का सफाया किया जा सके, ताकि हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा आउटपुट पा सकें क्रॉप से। चलिए नेक्स्ट हमारा है, अब इसकी वजह से क्या हो जाएगा, हम लोगों ने क्या किया, पहले हमने सॉइल की फर्टिलिटी बढ़ाई यूरिया डाल के, और भी केमिकल्स होते हैं, उसके बाद हमने H Y V seeds use करे, उसके बाद हमने सिंगम भाई की मदद से इंसेक्टिसाइड और पेस्टिसाइड यूज करके अपनी फसलों को बचाया। अब इसकी वजह से क्या होगा, हमें हायर प्रोडक्टिविटी मिलेगी, मोर आउटपुट मिलेगा, more output means more profit, right. अब देखते हैं ये जो दूसरा हमारा पॉइंट है, जो अगला पॉइंट है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। ये कहता है कि the degree of commercialisation of agriculture varies from one state to another या वन रीजन टू अनदर। इसका मतलब ये होता है कि कुछ स्टेट्स में एग्रीकल्चर उस डिग्री तक कमर्शियलाइज नहीं हो पाया है जितने डिग्री, मतलब जिस डिग्री में अदर स्टेट्स में हो गया। इसका एक एग्जांपल भी, इसके इसके रीजन हो सकते हैं। एक तो सॉइल की फर्टिलिटी हो सकती है। मान लीजिए सॉइल मतलब लैंड तो अवेलेबल है बट उस सॉइल में इतना दम ही नहीं है, जैसे कि राजस्थान, राजस्थान की सॉइल इतनी फर्टाइल नहीं है जितनी कि पंजाब, हरियाणा और यूपी की सॉइल फर्टाइल है। तो वहां के लोग चाह करके भी, बिकॉज सॉइल में फर्टिलिटी ही नहीं है, तो चाह करके भी उसको उस डिग्री का कमर्शियल कमर्शियलाइजेशन पे नहीं ले जा सकते एग्रीकल्चर को जितना कि पंजाब, हरियाणा और वेस्टर्न यूपी के लोग ले गए हैं एग्रीकल्चर को। इसका एग्जाम्पल भी एक हम लोग देख लेते हैं। एक तो क्या हो गया, सॉइल की फर्टिलिटी, दूसरा क्लाइमेट भी होता है, वाटर की अवेलेबिलिटी भी हो सकती है, राइट। देखते हैं for example rice, rice is a commercial crop in Haryana and Punjab. मैंने हरियाणा और पंजाब के लोग राइस को मार्केट में सेल करने और प्रॉफिट अर्न करने के लिए ही ग्रो करते हैं। लेकिन ओडिशा के लिए, ओडिशा में देखते हैं, ओडिशा में ये क्या है, सबसिस्टेंस क्रॉप है। इसका एक रीजन और भी है, ओडिशा के लोगों का main food basically staple crop क्या है उड़ीसा की, राइस है। अब पंजाब हरियाणा में क्या है, पंजाब और हरियाणा में राइस तो है ही है, राइस के अलावा मेज, मक्के दी रोटी, चने दा साग, राइट। तो मेज भी है और वीट भी है, तो उनके पास अल्टरनेटिव्स अवेलेबल है। जबकि ओडिशा में लोग कंप्लीटली डिपेंडेंट हैं राइस पे, क्योंकि उनकी स्टेपल डाइट क्या है, राइस है। यह भी एक रीजन है। चलिए now will move to the next slide and I hope आपको समझ में आ रहा है। Now next slide talks about features of plantation. हम लोगों ने देखा कि कमर्शियल कमर्शियल एग्रीकल्चर हम लोगों ने पिछली वीडियो में समझी, कमर्शियल एग्रीकल्चर, एग्रीकल्चर की फीचर हम लोगों ने समझा। अब कमर्शियल एग्रीकल्चर का एग्जाम्पल होता है प्लांटेशन, क्योंकि जो प्लांटेशन होता है, प्लांटेशन करने का वेरी मोटिव ही होता है to earn money, make profits, right. आइए देखते हैं फीचर्स ऑफ प्लांटेशंस। ये बड़ा ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है और बड़े मजेदार है। आइए समझते हैं इसे, क्या फीचर्स होते हैं प्लांटेशन की। सबसे पहले हम ये हमने ये देखा, जैसे कि मैंने पहले ही हम लोगों ने डिस्कस किया कि plantation is a type of commercial farming, right. अब जैसे टी प्लांटेशन है, कोई टी प्लांटेशन अपने घर के चाय बनाने के लिए टी लीव्स थोड़ी ग्रो करेगा, टी प्लांटेशन, राइट। ये टी प्लांटेशन आ, के पीछे का वेरी मोटिव ही होता है टू अर्न रोकड़ा, मनी, प्रॉफिट, राइट। चलिए अब इसकी इसकी क्या फीचर्स होती हैं, बहुत ध्यान से समझते हैं। पहले हमने बताया कि plantation is a type of commercial farming. दूसरा, a single crop is grown on a large area. जैसा कि आप लोग देख सकते हैं ये रबर प्लांटेशन है और यह है बनाना प्लांटेशन। अब इसमें देखो जो प्लॉट की साइज है, प्रिमिटिव सबसिस्टेंस, इंटेंसिव सबसिस्टेंस में छोटे छोटे प्लॉट्स होते हैं, दोनों को आप लोगों ने देखा है, राइट। इसमें क्या है, प्लांटेशन में एक जगह मैं देख रहा था इंटरनेट पे ही, उनका मानना है कि हालांकि साइज वेरी कर सकती है, बट प्लांटेशन की साइज, एक आइडियल प्लांटेशन की साइज होती है कम से कम forty hectares, forty hectares of land होनी चाहिए। 40 हेक्टेयर्स सोचो आप, बहुत बड़ा होता है, राइट। तो पहला देखा हमने a single crop is grown. दोस्तों इस टॉपिक पे क्वेश्चन जरूर आ, बनता है। एक चीज आप लोगों से शेयर करना चाह रहा हूं कि एनसीईआरटी की हर लाइन को आप लोग खूब ध्यान से पढ़िए, क्योंकि कहीं से भी असर्शन एंड रीजनिंग का क्वेश्चन बन सकता है, राइट, ट्रू एंड फॉल्स का बन सकता है। तो इसीलिए मैं अलग-अलग तरह के कलर यूज करता हूं ताकि आप लोग उस पर फोकस कर सको, और मैं खूब डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन देता हूं। थोड़ी सी वीडियो लंबी हो सकती है, लेकिन I guarantee you अगर आप लोगों ने ध्यान से सुन लिया तो समझ में तो आएगा ही आएगा और आपको लर्न भी हो जाएगा, राइट। चलिए आगे बढ़ते हैं। नाउ दूसरे फीचर क्या है प्लांटेशन की, प्लांट, हाँ अब देखिए, plantation has an interface of agriculture and industry. एक की पॉइंट पे ध्यान दीजिए, क्या कह रहा है, कह रहा है कि प्लांटेशन क्या है, एक इंटरफेस है किसका किसका, एग्रीकल्चर का और इंडस्ट्री का। एक बार मैं इसे क्लीन कर देता हूं। प्लांटेशन क्या है, इंटरफेस है एग्रीकल्चर और इंडस्ट्री का। समझते हैं, इस पे क्वेश्चन आ सकता है, how is plantation an interface of agriculture and industry, या क्वेश्चन ऐसे भी आ सकता है, एक्सप्लेन, ऐसे आ सकता है, the plantation has interface of agriculture and industry, explain, ये 3 मार्कर हो सकता है। आइए देखते हैं, पहला पॉइंट है हमारा, इसमें बेसिकली टोटल 6 पॉइंट्स है। इन 6 पॉइंट्स की हेल्प से हम ये प्रूव कर सकते हैं या एक्सप्लेन कर सकते हैं कि प्लांटेशन कैसे इंटरफेस है एग्रीकल्चर और इंडस्ट्री का। आइए देखते हैं। पहला, plantations cover large tracts of land, large tracts of land. जिस तरीके से इंडस्ट्रीज में लार्ज ट्रैक्ट्स ऑफ लैंड चाहिए होता है बड़ी बड़ी फैक्ट्रीज बनाने के लिए, ताकि जो रॉ मटेरियल उनकी प्रोसेसिंग की जा सके, फिर फिनिश्ड गुड को वेयर हाउसेस में स्टोर किया जा सके, पैक किया जा सके, उस जिस तरीके से बहुत लार्ज ट्रैक्ट्स ऑफ लैंड चाहिए होता है इंडस्ट्रीज के लिए, उसी तरीके से लार्ज ट्रैक्ट्स ऑफ लैंड चाहिए होता है प्लांटेशंस में भी। तो plantations cover large tract of land, industry में लार्ज ट्रैक्ट ऑफ लैंड चाहिए और प्लांटेशन में भी चाहिए। पहला हो गया। दूसरा देखते हैं कैपिटल इंटेंसिव इनपुट्स। आपको क्या लगता है ये जो स्प्रेयर है बहुत महंगा आता होगा, राइट? या ये जो देखिए रबर प्लांटेशंस में रबर को कलेक्ट करने के लिए ये जो मशीन्स लगी हैं, राइट, ताकि रबर को कलेक्ट किया जा सके। कोई इंसान करेगा तो हो सकता है इंसान से स्पिल हो जाए, गिर जाए, या बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा। मशीन्स कॉस्टली जरूर आती हैं, but they save time and maximise the profit. One time investment होता है, राइट। चलिए, कैपिटल इंटेंसिव जिस तरीके से जिस तरीके से हमारी इंडस्ट्रीज इंडस्ट्री में क्या लगता है बहुत बड़ी बड़ी मशीन्स की रिक्वायरमेंट होती है, लैंड परचेज करना है, आपको बिल्डिंग बनानी है, जिस तरीके से इंडस्ट्रीज में आपको बहुत ज़्यादा कैपिटल इन्वेस्ट करनी पड़ती है, उसी तरीके से प्लांटेशंस में भी मशीन्स खरीदने के लिए, लार्ज ट्रैक्ट ऑफ लैंड खरीदने के लिए बहुत ज़्यादा कैपिटल इंटेंसिव होती है प्लांटेशन इंडस्ट्री की तरह ही। दूसरा पॉइंट हो गया। तीसरा पॉइंट हमारा है with the help of migrant labourers. अब हम लोगों ने उसमें क्या देखा, हम लोगों ने सबसिस्टेंस में देखा और प्रिमिटिव सबसिस्टेंस में देखा और इंटेंसिव सबसिस्टेंस में देखा। प्रिमिटिव सबसिस्टेंस में तो फैमिली और कम्युनिटी के लोग मिलकर एक दूसरे की हेल्प करते हैं, एंड उसके बाद इंटेंसिव सबसिस्टेंस में भी घर के लोग मिलकर के आसपास के लोग आके हेल्प कर देते हैं फार्म्स में काम करने में। बट आपको क्या लगता है टी प्लांटेशंस में, देखिए ये जो टी प्लांटेशंस हमारे होते हैं या कॉफ़ी के प्लांटेशंस होते हैं, अब देखिए ना यहाँ पे, ये देखो इतने लार्ज फोर्टी हेक्टेयर्स है, इतने बड़े बड़े लार्ज टी प्लांटेशंस में क्या दो चार आदमी से काम चलेगा ना, ये लेबर इंटेंसिव होती है। और लोग आते हैं, वो लोग ये जो लेबर होती है फार्म में ही रहती है, अपने घर नहीं जाती, फार्म्स के आसपास कहीं रहती है। अब देखो जैसे कैश्यू, ये कैश्यू देखिए ये लेबर इंटेंसिव है, या कॉफी देख रहे हैं आप लोग, या कॉटन आप लोग देख रहे हैं, इसमें बहुत ज्यादा लेबर की जरूरत पड़ती है, लेबर इंटेंसिव होती है, और जो लेबर होती है फार्म्स के आसपास ही इनको रेजिडेंस दे दिया जाता है, राइट। चलिए प्रीवियस स्लाइड पे चलते हैं और समझते हैं वहां हम लोग जो छोड़ के आए थे। अब हम देखते हैं यहाँ पे, तो हम लोगों ने यहाँ पे ये देखा कि with the help of migrant labourers family और कम्युनिटीज काम नहीं चलता, इसके साथ इसके लिए प्रोफेशनल लेबर्स चाहिए होते हैं जिनको वो काम आता है और लार्ज नंबर में लेबर्स चाहिए होते हैं। अगला पॉइंट हमारा और उसी तरीके से इंडस्ट्री में ढेर सारे लेबरर्स की जरूरत पड़ती है। ढेर सारे लेबर्स अलग अलग सिटीज़ से आते हैं, जैसे इंडस्ट्रियल सिटी कानपुर हो गया या गुजरात का अहमदाबाद हो गया या सूरत हो गया या मुंबई में ढेर सारी फैक्ट्रीज हैं। तो अलग अलग स्टेट से, उड़ीसा से, यूपी से, बिहार से, राजस्थान से या साउथ से भी अलग अलग स्टेट से लोग लेबर इन सिटीज़ में जाती है जॉब के लिए, राइट। इंडस्ट्री की तरह यहाँ पे भी बहुत ज़्यादा लेबर की जरूरत पड़ती है। अगला point, all the process all the produce is used as raw materials. आपको क्या लगता है कि जो अभी हम लोगों ने स्लाइड में देखा कि जो टी प्लांटेशन से जो टी होगा या कॉफ़ी प्लांटेशन से जो कॉफ़ी कलेक्ट होगी वो घर पे जाएगी या फैक्ट्री में जाएगी? सीधे फैक्ट्री में जाएगी, प्रोसेसिंग होगी, पैकिंग होगी, देन मार्केट में जाएगी। So all the produce is used as raw material in respective industries. अब ये जो रबर कलेक्ट होगा घर में थोड़ी जाएगा किसी के, सीधे फैक्ट्री जाएगा, प्रोसेसिंग होगी, राइट। उसके बाद ऑटो जहां पे टायर्स एंड ट्यूब्स बनते हैं या पाइप्स बनते हैं वाटर की, होजेस, वो वहां पे सप्लाई होगा, राइट। वो अलग की बात है वो पाइप बाद में जो चाहे वो खरीद सके, चाहे वो जो you know जो होज जो पाइप बनाया बनाया है फैक्ट्री वाले ने वो मालिक ही उसका खरीद सके, लेकिन वो रबर जब यहाँ से निकलेगा तो उसके घर नहीं जाएगा, राइट। चलिए अगला देखते हैं। The production is mainly for market. Commercial agriculture के पीछे का मेन मोटिव ही है it is to sell and earn profit, right. वो अलग की बात है कि जिनका कॉफी प्लांटेशन है, प्रोसेसिंग हो जाए, सब कुछ हो जाए, मार्केट में लॉन्च हो जाए, एक दो पैकेट घर पे ले जाए सेल्फ कंजम्पशन के लिए, राइट। अब ये वाला पॉइंट ना काफी जरूरी है, देखते समझते हैं। A well a well developed network of transport communication, जिस तरीके से good network of transport and communication चाहिए होता है इंडस्ट्रीज के लिए, राइट। ट्रांसपोर्ट और कम्युनिकेशन क्यों चाहिए? क्योंकि ट्रांसपोर्ट इसलिए चाहिए ताकि रॉ मटेरियल फैक्ट्री तक जा सके, उसके बाद जो फिनिश्ड गुड है ट्रांसपोर्ट की हेल्प से मार्केट तक जा सके और अल्टीमेटली कंज्यूमर यानी हम लोगों तक पहुंच सके। उसी तरीके से प्लांटेशंस में भी ट्रांसपोर्ट और कम्युनिकेशन की जरूरत होती है। और connecting the plantation areas, by plantation area से रॉ मटेरियल गया, फिर प्रोसेसिंग होगी उसकी, फिर पैकिंग होगी, फिर ट्रांसपोर्टेशन की हेल्प से मार्केट में जाएगी, है ना। Plantation areas, processing industries and markets. So from plantation area till market, और फिर हमारे घर तक पहुंचने के लिए क्या चाहिए? Good network of communication and transport चाहिए। Are important, play important role in the development of plantations. Now we'll move to the next slide, and next slide talks about important plantation crops. Important plantation crops कौन कौन सी होती है? टी हो गया, कॉफी हो गया, शुगर केन हो गया, कॉटन हो गया, कैश्यू नट हो गया।
बनाना हो गया हमारा। These are important plantation crops. ये क्रॉप्स ग्रो ही करी जाती हैं to earn money, to make profit, right. ये हमारा कॉफी हो गया, टी हो गया, शुगर केन हो गया। हालांकि इंडिया में मोस्टली लोग अब भी लेबर, लेबर ही मैनुअल लेबर से काम होता है। ये देखिए कैशू, कुछ कैशू वही काजू जिसकी काजू की नमकीन खाते हैं ना आप लोग, कैशू, राइट। और ये कॉटन हो गया। Textile industry totally, textile industry में हेल्प कंट्रीब्यूट करती है, राइट। देखते हैं अगला। अब जैसे टी इन, टी कहाँ होती है? आसाम एंड नॉर्थ बंगाल में होती है। कॉफी मेनली कर्नाटका में होती है। Are some of the important plantation crops grown in these states. दोस्तों I hope आप लोगों को समझ में आया एंड आज के लिए इतना ही। Thank you so much.